हलो वीवस, डिली हेल टिप्स में आपका हादिक स्वागत है दोस्तों आज मैं जो टॉपिक लेकिया आई हूँ वो है मुझे छालों से बचने के लिए घरे लुपाए हर आदमी कभी न कभी मुझे छालों की शिकायात करता है छाले तो छोटे होते हैं लेकिन इन में दख बहुत होता है आमतोर पर ये गाल के अंदर होते हैं और बिना किसी उप्चार के चार से साथ दिन के भीतर ही अपने आप ठीक भी हो जाते हैं इनकी वजा से चार-पांच दिन तक खाने के अलावा पानी पीना भी तष्ट दायक हो जाता है चार-पांच चार जिन की मदद से आपके चार तुरन कम हो जाएंगे इस वीडियो को और आगे बढ़ाने से पहले अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक जरूर कीचिए पहला है मेथी मेथी में स्वास्य वर्धक और दर्द निवारक गुन होते हैं इसके पत्तों को एक कप पानी में डाल कर उबालें और फिर थंडा होने दें करीब दस मिनिट बाद इस पानी से घरारा करिए दिन में छे से साथ बार घरारा करने से दर्द तो कम होता ही है साथ ही च्छाले सूखने लगते हैं दूसरा है इलाइची छोटी इलाइची के बीच और कथा को बारी पीस कर पाउडर बना ले इस पाउडर को शहर्द में मिलाकर च्छालों पर लगाने से आराम मिलता है दरासल इस से मूँ में जो लार बनती है उस से गंदगी खत्म होती है और च्छाले सुख जाते हैं तीसरा है नमक का पानी नमक का गुनगुना पानी मूँ के च्छालों को ठीक करने के लिए सबसे सरदार दवा माने जाती है नमक में चालों को सुखने की क्षमता होती है गुनगुने पानी में एक चम्मच नमक मिलाकर दिन में चार से पांच बार खुला करें इससे काफी आराम मिलेगा आलो बुखारे का जूस आलो बुखारे के जूस को मौत वोश की तरहा इस्तेमाल करने से चाले ठीक हो जाते हैं एक बड़ा चम्मच आलो बुखारे का जूस लें और इसे मुँ में लेकर चार से पांच बार खुला करें रुई के फाहे को आलो बुखारे के जूस में डुबा कर भी च्छालों पर लगाये जा सकता है आईस क्यूब्स मुँ के च्छाले अकसर मुँ की गर्मी के कारन होते हैं इसलिए च्छाला होने पर मुँ थंडा रखना भी जरूरी होता है चाले पर ice cubes लगाने से दर्ध कम हो जाता है दिन में 3-4 बार बर्फ को लगाने से चाले जल्डी ही खत्म होने लगते हैं अमरुत के पत्ते, अमरुत की पत्या गुनकारी होती हैं इन्हें चबाने से मुँ के चाले ठीक हो जाते है द्रासल अमृत के नर्म पत्तों में कथा मिलाकर पान की तहा दिन में 2-3 बार चबाने से छाले सुख जाते हैं और दर्धसे भी मुप्ती मिलती हैं तुलसी के अनिक स्वास्ति वर्धक और दर्ध निवारण गुन होते हैं तुलसी के 4-5 साप पत्तों को दिन में 2-3 बार चबाने से धीरे धीरे मुख के छाले छीक होते ही है साथ ये दर्ड में भी रहात मिलती है Friends Fit Curry फिटकरी मुख के छालों को खत्म करने की रामबान दवा है इस से छालों के दर्ड में रहात मिलती है फिटकरी को पीस कर दिन में दो बार लगाईए ऐसा करने से कुछ समय के लिए छाले में जलन हो सकती है लेकिन इससे कोई नुकसान नहीं होगा और आपका छाला जल्दी से कम हो जाएगा बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा मू के छालों के लिए अच्छा हिलाज है छाले होने पर गुनगुने पानी में एक चमच बेकिंग सोडा मिला लें और इस पानी से दिन में कई बार खुला करिए इससे छाले और उनमें होने वाले दर्ट ठीक हो जाएंगे खशखश फ्रेंट्स खशखश पेट को थंड़क पहुंचाता है आन्या में दिंचारी और खानपान में गड़बड़ी के कारण शरीद गर्म हो जाता है जिससे की मू में छाले पर जाते हैं ऐसे में खशखश के सेवन से दर्ट मेरा हाथ मिलती है दोस्तों नारियल, नारियल तेल और नारियल पानी तीनों मू के छालों के लिए दर्ट निवारा काम करते हैं इसका पानी पीने से शरीद थंड़ा रहता है ताजा नारियल छालों पर लगाने से दर्ट में आरा मिलता है और छाले जल्दी ही ठीक हो जाते हैं नीम की पतियां नीम की पतियां दिन में तीन से चार बार जबाने से भी मुझ के छाले ठीक हो जाते हैं पतियां पानी में उबाले और इसी पानी से कई बार खुला करिए इससे छाले सुख जाएंगे और पतियों के पेस्ट में देशी घी मिलाकर छाले पर लगाने से दड़ कम हो जाता है हल्दी हल्दी में अंटिसेप्टिक और अंटि इंफरमेट्री गुन ना सिर्फ मुझ के छाले ठीक करते हैं बल्कि इसे दुबारा होने से भी रोकता है हल्दी के पाउडर में थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट बना ले और छाले पर लगाईए इस से दड़ में फोरन रहात मिल जाएगी मुलेटी मुलेटी का अंटि इंफरमेट्री गुन छालों के दड़ से रहा दिलाता है इसे पीस कर शहत के साथ छाले पर लगाने से दड़ कम हो जाता है मुलेटी का पाउडर हल्दी के दूद में मिला कर पीने से छाले कुछ ही दिनों में ठीक हो जाते हैं तो फ्रेंट्स ये थे मूँ के छालों से बचने के घरे लूपाए आप भी इसको ट्राइ करके मुँ के छाले कम कर सकते हैं थैंक्स पूर वाचिं इस वीडियो प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब अवर चनल थैंक यू बाई